ओम शांति। पतित पावन सदगति दाता बेहद का बाप संगम युग पर आकर हम आत्माओं को सब फिक्रातों से मुक्त कर देते हैं और जादूगर बन हमें साधारण मनुष्य से देवता बना देते। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 2 अक्टूबर 2024 के मधुर महावाक्यों को। हमारी बुद्धि में कौन सी बात सदा रहनी चाहिए? सर्विस कैसे करें? हम वापस जाते हैं फिर सतोप्रधान देवता बनेंगे। समझाने के लिए कौन सा चित्र बहुत अच्छा है? सीढ़ी का चित्र। कमाई करने के लिए मुख्य बात कौन सी है? पवित्रता की। प्योरिटी है तो और क्या है? Peace, prosperity. सबसे वंडरफुल कौन है? बाप। हमारा ऑक्यूपेशन कौन सा है? शांति दूत बनकर सबको शांति देना। याद में रहने से क्या फ़ायदे होते? सुख मिलता, जीवन मुक्ति मिलती, सब मनोकामनाएं पूरी होती, 21 जन्मों के लिए निरोगी बनते। याद में रह ब्रह्मा भोजन खाने से, याद में रह ब्रह्मा भोजन बनाने के क्या फ़ायदे होंगे? ताकत मिलती, बुद्धि शुद्ध होती, हृदय शुद्ध होता, खाने वालों का कल्याण होता। क्या होने से क्या होता है? काम चिता पर चढ़ने से आयरन एजेड बन जाते, बाबा के मुख से मुरली सुनने से मनुष्य से देवता बनते, इच्छा के रूप में संकल्प के बदलने से चिड़चिड़ापन आता, याद में रहकर कर्म करने से अनेकों को हमारा साक्षात्कार होता। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। शंकर को गुरु नहीं कहा जाता, मनुष्य शिव बाबा को नहीं जानते, आत्मा कोई बनने की चीज़ नहीं है, बाप के सिवाय कोई जादूगर नहीं है, कृष्ण और राम को परमात्मा नहीं कहा जाता। शिव बाबा हमें क्या समझाते हैं? मनुष्य जन्म के विषय में ये सब खंड नहीं रहेंगे, ये बना बनाया ड्रामा है। सर्विस की भिन्न भिन्न पॉइंट्स। भक्ति में भगवान को याद तब करते हैं जब दुख होता है। आत्मा ही चौरासी जन्म लेते लेते तमो प्रधान बनी है, अब फिर आत्मा को सतो प्रधान बनना है। शिव बाबा संगम युग में आकर क्या करते हैं? सदगति करते, आत्माओं को पढ़ाते, मनुष्य को देवता बनाते, आत्माओं का परिचय देते, सर्विस की भिन्न भिन्न युक्तियां बताते। किसको क्या कहा जाता है? सोने को गोरा, बाप को जादूगर, राम व कृष्ण को देवता, सतोप्रधान को देवी देवता, पांच तत्वों के शरीर को मिट्टी का पुतला।
हमें किन बातों की धारणा करनी है? किसी बात की फिक्रात नहीं करनी। बाप जो समझाते उसे अमल में लाना, शिव बाबा को याद कर भोजन बनाना और खाना। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हमें किसी भी बात की फिक्रात नहीं करनी है। बहुत प्यार से बाबा की याद में ब्रह्मा भोजन बनाना भी है और अन्य आत्माओं को खिलाना भी है। ओम शांति।